Everyone, welcome to our KFC blog. आप सब कैसे हैं दोस्त? बहुत दिन के बाद मैं आप लोगों से मिलने आई हूँ लॉन्ग वीडियो लेके, क्योंकि बहुत दिन से लॉन्ग वीडियो नहीं डाल रहे थे, एडिटिंग करना बहुत टाइम लगता था और घर में कुछ ना कुछ पूजा त्यौहार वगैरह चलता रहता था। तो इतना लॉन्ग टाइम के बाद आप लोगों से मिलने आई हूँ, तो वो भी कुछ स्वीट्स के साथ, मतलब केक के साथ। तो आज मैं जो शेयर करने जा रही हूँ वो बनाना केक है। जी हाँ फ्रेंड्स, मेरे घर में त्यौहार पूजा की वजह से इतना सारा केला वगैरह आ रहा था तो बच बच गया था। और केला जो होता है ना, थोड़ा सा ज़्यादा पक जाने से खाने को मन नहीं होता है, तभी आप उसको बिना फेंके केक वगैरह बना दीजिए, वो बहुत टेस्टी लगता है। और इसीलिए मैं आज केक बना ली हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करने आ गई हूँ। तो चलिए देखते हैं, बहुत आसान सा केक है। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर लास्ट तक देखते रहिए, बने रहिए, अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं केक टिन आप जो भी लीजिए या बर्तन भी ले सकते हैं, उसको सबसे पहले ज़रूरी होता है ऑयल ग्रीस करके रखना है। और मेरा पास बटर पेपर था इसलिए मैं बटर पेपर दे दी हूँ। आप लोगों के पास अगर बटर पेपर अवेलेबल नहीं होता है तो आप सिंपली maida डस्ट करके उसको अरेंज करके रख देंगे। और यहाँ पे मैं एक बाउल ले लिया हूँ, उसमें मैं जो केला ली हूँ, देखिए पूरा पका हुआ केला है, आप काचा केला बिल्कुल मत लीजिएगा, पका हुआ पूरा पका हुआ केला लीजिएगा, क्योंकि पका हुआ केला होने से क्या होता है ना, उसमें से एक अलग सा स्वीटनेस आता है, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा स्वीटनेस उसमें आता है। हम लोगों को जो शुगर पाउडर वगैरह आप उसमें कम ऐड करने से भी चलेगा, लेकिन पका हुआ जो केला होता है ना, वो मैश करने में भी बहुत आसान रहता है। और ज़्यादा हार्ड वाला केला नहीं लीजिएगा, मतलब फ्रेश जो पकता है केला ना, वो उससे ज़्यादा पूरा पका हुआ केला लेना बहुत अच्छा रहता है, केक में भी मॉइस्ट आता है। तो यहाँ पे मैं तीन चार केला मैं ली हूँ, आप अपना हिसाब से आप ले सकते हैं, दो भी लेने से चलेगा, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा था तो इसीलिए मैं ले ली हूँ। तो इस सबको मैं मैश कर लूँगी। यहाँ पे मैं शुगर पाउडर जो है मैं एक कप ली हूँ, एक कप से थोड़ा सा मतलब कम है, क्योंकि मुझे लगता है कि जो बनाना है वो थोड़ा सा स्वीटनेस ज़्यादा देगा, इसीलिए एक कप से थोड़ा सा मैं कम कर दी हूँ। मतलब आप समझिए वन टेबल स्पून जैसे मैं कम कर दी हूँ चीनी पाउडर को। अभी उसको मैं डाल के मिक्स कर दी हूँ। और यहाँ पे one fourth cup refined oil ली हूँ, अनफ्लेवर्ड वाला रिफाइंड ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं, बटर को मेल्ट करके भी ले सकते हैं, लेकिन घी भी ले सकते हैं, लेकिन घी लेने से उसका थोड़ा सा स्मेल अलग से छोड़ता है, इसीलिए आप बटर ले सकते हैं।
और आप अपने हिसाब से <laughs> ले लीजिएगा। और सबसे बेस्ट रहता है रिफाइंड ऑयल, अनफ्लेवर्ड रहता है, अनफ्लेवर्ड ऑयल कुछ भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं बिल्कुल अच्छे से उसको एक सार होने तक उसको मिक्स की हूँ, मिक्स कर दी हूँ। और यहाँ पे वन टेबल स्पून जैसे मैं विनेगर दी हूँ, क्योंकि जब बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा इसमें जाएगा तो उसको वो एक्टिवेट करता है। कोई भी आ, मतलब खट्टा चीज़ आप ले सकते हैं। विनेगर के अलावा आप नींबू का जूस ले लीजिएगा वन टेबल स्पून जैसा, बिल्कुल भी खट्टा नहीं लगेगा। और यहाँ पे मैं जो बेकिंग पाउडर है उसको मैं वन टीस्पून ली हूँ और बेकिंग सोडा जो है वन फोर्थ टीस्पून ली हूँ। ये बेकिंग पाउडर है। बेकिंग पाउडर ज़्यादा रहता है बेकिंग सोडा से। बेकिंग सोडा बहुत ही कम लिया जाता है, नहीं तो जो केक होता है वो बहुत राइज हो जाएगा, फिर बाद में जब हाँ ठंडा होगा तो वो बैठ जाएगा, मतलब बीच में से या मतलब श्रिंक हो जाएगा केक जो होता है। और इसलिए हम लोग बेकिंग सोडा बहुत कम लेते हैं। और यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून जैसे वेनिला एसेंस ली हूँ। आप चाहे कोई भी एसेंस ले सकते हैं। अगर एसेंस अवेलेबल नहीं भी है, आप सिंपली जब चीनी को पाउडर करते हैं उसी में इलायची दो चार ठो डाल के पाउडर कर लीजिएगा, वो आराम से पाउडर बन जाएगा, बिल्कुल भी उसका नहीं रहेगा। क्योंकि चीनी हम लोग तो बाद में छन्नी में छानते हैं, अब छन्नी में छान लीजिएगा उसको, तब वो जो एक्स्ट्रा पार्ट जो रहता है उसको फेंक दीजिएगा। वो आराम से जो शुगर पाउडर है उसके साथ इलायची बहुत अच्छे से पीस जाता है। यहाँ पे मैं गेहूं का आटा लिया हूँ फ्रेंड्स। गेहूं का आटा मैं एक कप ली हूँ और वन फोर टेबल स्पून जैसे लिया हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मुझे ज़्यादा बनाना था, इसीलिए आप वन कप चाहने से भी वन कप भी ले सकते हैं। तो सिंपली मैं वन कप और फोर टेबल स्पून गेहूं का आटा ली हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे कट एंड फोल्ड मेथड में। आप ये याद रखिएगा, जिस मोमेंट पे आप लोगों का हाथ चलता ही रहता है उसी मोमेंट सिर्फ केक को मिक्स करने के लिए सिर्फ वही तरीका ही अपनाएं। इधर से उधर से घुमा फिरा के उस केक को बिल्कुल भी मिक्स मत करिएगा, नहीं तो जो एयर बबल क्रिएट होता है ना वो सारा निकल जाता है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा डार्क चोको चिप्स ली हूँ, थोड़ा सा banana cake में अच्छा लगता है और बच्चों को खाने में तो और भी पसंद लगता है। और यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप से आधा, वन फोर्थ कप का जो आधा होता है उस, उतना ही मिल्क मैं ली हूँ। जितना मुझे ज़रूरत होगा यहाँ पे मैं ग्रेजुअली उसको ऐड करती जाऊँगी और मिक्स करती जाऊँगी। क्योंकि बनाना केक जो होता है ज़्यादा लिक्विड ही नहीं रहता है, रिबन फ्लेवर का नहीं होता है बिल्कुल भी। दूसरा केक आप लोग बनाएंगे तो वो रिबन कंसिस्टेंसी में रहता है उसका जो बैटर, लेकिन बनाना केक में कभी भी लिक्विड फॉर्म में बिल्कुल भी मत करिएगा। और क्योंकि क्योंकि ये होता है जब बेक होता है ना तो बनाना का अपना अंदर भी कुछ मॉइस्चर रहता है, वो बेक होने के टाइम पे अपने से पानी रिलीज़ करता है, बनाना का अंदर से पानी रिलीज़ होता है, तो केक जो है बहुत पतला हो जाएगा, बहुत गीला गीला सा लगेगा। वो वाला केक तो बिल्कुल भी खाने को बिल्कुल भी टेस्ट नहीं लगेगा, मुंह में जमने जैसा लगता है ना वैसे ही लगेगा। अगर खाने के टाइम पे आप लोग खाते हैं ना तो मुंह में जमा हुआ जैसा लगेगा। और यहाँ पे ऊपर से मैं थोड़ा सा चोको चिप्स भी डेकोरेशन कर दी हूँ, केक टिन में ट्रांसफ़र कर दी हूँ बैटर को। आप देख लीजिए कि कितना बैटर का कंसिस्टेंसी कितना रहना चाहिए, बस उतना ही रखिएगा, आपका केक जो है बिल्कुल परफेक्ट निकलेगा, बिल्कुल परफेक्ट निकलेगा। आप एक बार ज़रूर इस टाइप का बना के देखिए, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों से कैसा बना है केक, अच्छा बना है या आ, कुछ डाउट है तो कमेंट करके भी मुझे पूछ सकते हैं। तो इसको अभी हम लोग, मैं आज ओवन में इसको बेक करने वाली हूँ। अगर आप कढ़ाई में बैठाना चाहते हैं तो कढ़ाई में सिंपली 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लीजिए और उसके अंदर एक छोटा सा स्टैंड रख के स्टैंड के ऊपर पतीला रखिएगा। और आ, हर बर्तन का साइज़ बड़ा छोटा होता है, आप, आप अपने हिसाब से तीस मिनट के बाद ही वो जो कढ़ाई है उसको खोल के देखिएगा। तीस मिनट से पहले उसको चेक बिल्कुल भी मत करिएगा। और यहाँ पे मैं ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस पर कन्वेक्शन मोड पे उसको बेक सॉरी प्रीहीट किए थी। और अभी यहाँ पे मैं बेक करने के लिए डाल दी हूँ केक टिन को। पहले मैं थर्टीन मिनट सेट की हूँ। थर्टीन मिनट के बाद मैं एक बार चेक करूँगी, अगर नहीं हुआ होगा तो एक दो मिनट में और बढ़ा दूँगी। अभी मैं चेक कर रही हूँ, ये मुझे थोड़ा सा नीचे से कांचा लग रहा है, ऊपर वाला सरफेस तो हो गया है लेकिन नीचे में कांचा है, तो इसको मैं और फाइव मिनट्स में मैं सेट की हूँ। लेकिन फाइव मिनट्स से बीच पहले मैं बीच में स्टॉप करके उसको मैं दोबारा से चेक करूँगी। जहाँ तक मुझे लग रहा है फाइव मिनट नहीं लगेगा। अभी देखिए मतलब डेढ़ मिनट हुआ है, अभी जो केक है ऊपर से मतलब पूरा फूल गया है, फट गया है। अभी इसीलिए मैं दो मिनट के बाद उसको बंद करके मैं चेक कर रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छे से मतलब बेक हुआ है, मतलब पूरा फट गया है ऊपर से।
और यहाँ पे देखिए मैं टूथपिक इंसर्ट की थी तो मुझे लग रहा है नीचे में भी थोड़ा सा अभी काचा है तो मैं इसको और सिर्फ एक मिनट चलाऊँगी। एक मिनट तक मेरा ये जो केक है वो बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अभी देखिए जो टाइमिंग है वो ख़त्म नहीं हुआ, ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन मैं बीच में उसको रोक के स्टॉप बटन दबा के उसको मैं चेक कर रही हूँ। देखिए बिल्कुल क्लीन निकला है हमारा जो टूथपिक है, तो it means ये हमारा बेक हो चुका है। अभी मैं एंड बटन स्टॉप बटन दबा लूँगी और इसको बाहर निकाल दूँगी, क्योंकि ज़्यादा देर तक उसके अंदर गर्मी के अंदर रहने नहीं दूँगी। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं निकाल के ले आई हूँ। ये देखिए ऊपर से पूरा फट चुका है, कितना अच्छे से बेक भी हो गया है। अभी इसको हम लोग ठंडा होने के बाद ही डीमोल्ड करिएगा और बटर पेपर दिए हैं तो आराम से निकल जाएगा, लेकिन उससे पहले आप एक क्लॉथ लेके उसको ढक के रख लीजिएगा, क्योंकि जो होता है ना केक का सरफेस जो होता है वो हार्ड हो जाता है बाहर का हवा लगने से। गर्म से निकला होता है और बाहर का ठंडा हवा लगने से वो जो है हार्ड हो जाएगा। इसीलिए क्लॉथ एक डाल के रख दीजिएगा, ऊपर वाला जो सरफेस है बिल्कुल मॉइस्ट रहेगा, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगा। अभी ठंडा हो चुका है, क्लॉथ हटा के मैं साइड वाला जो पार्ट है वो केक का केक टिन्स के मोल्ड पे हम लोग थोड़ा सा चाकू लगा के उसको लूज़ कर दे रही हूँ, जल्दी निकल आएगा आसानी से। अभी देखिए ये कितना सुंदर से निकल के आ चुका है। मैं ये बटर पेपर हटा दे रही हूँ, आप लोगों को दिखाऊंगी कि कितना स्पंजीनेस आया है इसके अंदर। ये देखिए फ्रेंड्स कितना जाली बना है, कितना स्पंज है इसके अंदर में। हम लोग जो चोको चिप्स डाले थे ना, वो इवनली फैला हुआ है। ऐसा नहीं है कि वो कहीं एक जगह में या नीचे तले में सब कुछ जाके जमा जम गया है, बिल्कुल भी नहीं है। आप अगर बैटर को पतला बनाएंगे तभी आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालिए उसमें वो नीचे में जाके बैठ जाएगा। बैटर को सही बना के रखने से ड्राई फ्रूट्स बिल्कुल भी नीचे जाके, नीचे तले में जाके बिल्कुल भी जमेगा नहीं, वो इवनली चारों तरफ बन के रहेगा। अभी फिर भी गर्म है, लेकिन मेरा बेटी पूरा मतलब उतावला हो रहा है उसको खाने के लिए, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा साइड से कट करके उसको दूंगी, इसीलिए आपको उससे पहले थोड़ा सा दिखा दे रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पंज बना है, स्पंज बिल्कुल सही है, मेजरमेंट बिल्कुल सही है, केक का बैटर भी बिल्कुल सही था, आप लोग खुद ही देख सकते हैं।
और उसका जाली आपको देखने से पता चल जाएगा कि केक जो है कितना सही से बना है। बिल्कुल भी मतलब ड्राइनेस नहीं है, बिल्कुल भी गीलापन नहीं है। और यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, मैं ठंडा होने के लिए छोड़ के गई थी, मेरा बेटी आके उससे वो लेके खा चुका है। <laughs> अभी क्या करें, उसको ही काट के आप लोगों को दिखा रही हूँ। बच्चे हैं ना घर में, केक बनाने से वो मतलब अपने आप को रोक ही नहीं पाते हैं। मैं इस, ये तो केक बनने के बाद वो खाया है लेके, लेकिन इससे पहले वो बैटर को भी लेके एक चम्मच चख लिया है। मतलब बैटर को भी बोल रहा है, मामा मुझे इसको दो खाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का रेसिपी आप लोगों से जो मैं शेयर की हूँ और जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर की हूँ, वो आप सबको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अच्छा लगा होगा तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा ये रेसिपी को फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और जो मैं, मेरे चैनल पे नए हैं, वो अगर पसंद आ रहा होगा उनको मेरा जो बनाने का तरीका, रेसिपी तो प्लीज़ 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 मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye. फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इस केक को बना के ज़रूर एक बार एंजॉय कीजिए। बाय।